दोस्तों, चाइना को ठोकने के लिए ITBP को भी मिलने जा रहा है खतरनाक तरीन हथियार। दोस्तों, बेसिकली ये हथियार एक ऐसा हथियार है जो 800 मीटर दूर से भी चाइना के नन्हे मुन्ने सैनिकों का शिकार कर सकेगा। रिपोर्ट के मुताबिक ITBP अपने ऑपरेशनल कैपेबिलिटी को और मज़बूत करने के लिए करीबन साढ़े चार सौ के आसपास हाई पावर्ड स्नाइपर राइफलों को अपने फ़ील्ड यूनिटों के साथ डिप्लॉय करना चाहता है, जो करीब करीब 800 मीटर दूर तक टारगेट को निशाना बना सके। फोर्स की तरफ़ से 7.62 बाई 51 मिलीमीटर के बोल्ट एक्शन राइफलों को हासिल करने का एक रिक्वेस्ट रखा गया है, जो कि एक इंटीग्रेटेड टेलीस्कोप साइट के साथ लैस हो और ये टेलीस्कोप दिन रात दोनों ही कंडीशन में काम कर सके। इवन इस तरीके के गन के पास एक साउंड सप्रेशर भी होना चाहिए जो फंक्शनल हो और डिटेचेबल हो। हालाँकि गन का सबसे बड़ा खास बात ये होना चाहिए कि ये माइनस थर्टी डिग्री के टेम्परेचर में भी नाकाम ना हो। दोस्तों, देखा जाए तो साल 2020 में जब इंडिया और चाइना के बीच में लद्दाख में झड़प शुरू हुआ था, तब भी ITBP के तरफ़ से 358 ऐसे स्नाइपर राइफलों को हासिल करने का एक रिक्वेस्ट रखा गया था, जो बेसिकली तब पुराने हो चुके कुछ राइफलों को भी रिप्लेस करता और फोर्स में कुछ एडिशनल कैपेबिलिटी को भी जोड़ता। अब दोस्तों, इन राइफलों को हासिल करने में एक मुश्किल ये है कि ऐसे 7.62 मिलीमीटर के स्नाइपर राइफलों को सेंट्रल गवर्नमेंट के तरफ़ से नेगेटिव इंपोर्ट लिस्ट में रखा गया है। पर यहाँ पे दोस्तों, आप लोगों को ये भी जान के रखना चाहिए कि ITBP के तरफ़ से इन राइफलों को खरीदने को लेके एक ओपन टेंडर जारी किया गया है, जिससे कि फॉरेन एजेंट्स, डिस्ट्रीब्यूटर और रीसेलर्स के अलावा और किसी को मुश्किल नहीं होगा, बल्कि जो फॉरेन ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर है वो भी इस टेंडर में काम कर सकेगा। प्रेजेंटली अगर देखा जाए तो भारत में जिन स्नाइपर राइफलों को आर्म फोर्सेस के द्वारा और सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेस की तरफ़ से इस्तेमाल किया जा रहा है, उसमें Dragunov SVD, IMI Grille, PSG one, Steyr SSG sixty nine, Major PS sixty six sniper rifle और बैरेटा एम नाइनटी फाइव जैसे राइफल शामिल है। अब दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों को ये भी जान के रखना चाहिए कि एक समय था जब ऐसे sniper rifle के लिए भारत को संपूर्ण रूप से विदेशी कंपनियों के ऊपर ही निर्भर करना पड़ता था, पर अब भारत में भी ऐसे sniper rifle संपूर्ण स्वदेशी तरीके से बन रहा है। बेंगलोर स्थित प्राइवेट कंपनी के तरफ़ से दो अलग अलग टाइप के sniper rifle का निर्माण किया गया है, जिनमें वाइफर 7.62 बाई 51 मिलीमीटर के राइफल तो शामिल है ही, साथ में इससे भी अधिक ताकतवर सेवर .338 लिपुआ मिग्मा जैसे राइफल भी शामिल है। अब दोस्तों, ये राइफल संपूर्ण रूप से इंडियन फोर्सेस के लिए बनाया गया है और ऐसे राइफलों का ऑफ़र लगभग सभी तरीके के फोर्सेस के सामने रखा जा चुका है। दूसरी तरफ़ अगर देखा जाए तो defence research and development organisation की तरफ़ से काफ़ी भारी कैलिबर के काफ़ी लंबे दूरी तक स्नाइपिंग का काम को अंजाम देने के लिए विध्वंसक नामक एक heavy calibre anti material gun का भी डेवलपमेंट किया जा चुका है। अब दोस्तों, ऐसे राइफलों को लेकर एक्सपर्टों का मानना है कि single shot bolt action sniper rifle असल में सेमी ऑटोमेटिक राइफलों के मुकाबले में बेहतर होता है, क्योंकि दोस्तों इसमें काफ़ी कम मात्रा में मूविंग पार्ट्स होता है, जिस कारण ये जो राइफल है ये हल्का भी होता है और एक तरीके से अधिक एक्यूरेट और रिलायबल होता है। दूसरी तरफ़ स्नाइपिंग में रेट ऑफ़ फायर भी अधिक नहीं होता है, जिस कारण ऑटोमेटिक राइफल का भी आवश्यकता नहीं पड़ता है और इसी कारण शायद ITBP की तरफ़ से बोल्ट एक्शन सिंगल शॉट राइफलों का ही रिक्वेस्ट रखा गया है। अब दोस्तों, इस तरीके के जो sniper rifle ITBP की तरफ़ से खरीदा जा रहा है, ऑब्वियसली ये इस्तेमाल इंडो चाइना बॉर्डर में ही होगा, क्योंकि ITBP का मेन काम इंडिया और चाइनीज ऑक्यूपाइड जो तिब्बत है उसके ही बॉर्डर को प्रोटेक्ट करना है। ITBP के बेड़े में अगर ऐसे साढ़े चार सौ तक sniper rifle आता है तो ऑब्वियसली इससे ITBP और मजबूत होगा और दूसरी तरफ चाइना की तरफ से जो घुसपैठ करने का प्रयास किया जाता है या फिर जिस तरीके से चाइना एग्रेसिवली भारत के जमीन को हथियाने का प्रयास कर रहा है उसे रोका भी जा सकेगा और चाइना अगर ऐसा कोई प्रयास करेगा तो चाइना को ठोका भी जा सकेगा। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि sniper rifle के आवश्यकता ITBP को क्यों है, कमेंट में जरूर बताइए। और दोस्तों ये वीडियो यही पे ही करते समाप्त, किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।